आपने शाही पनीर, मटर पनीर और पनीर मसाला तो बहुत बार खाया होगा, लेकिन ये वाली पनीर डिश ना बहुत कम लोगों ने ट्राई की होगी। तो चलो फिर आज बना लेते हैं। सबसे पहले प्याज को बड़े टुकड़ों में काट कर डाल लेंगे, फिर डालेंगे पाँच छः लहसुन की कलियाँ, उसके बाद 2 इंच के करीब अदरक भी डाल लो, कुछ बादाम और काजू भी ज़रूर ऐड कर लें, हाँ इनसे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। फिर डालेंगे इसके टेस्ट को और भी सुपर करने वाले कुछ खड़े मसाले, जिसमें मैंने डाला है दालचीनी, हरी इलायची, तेज़ पत्ता, लौंग, काली मिर्च और Chakra phool. अच्छा, Chakra phool कुछ ज़्यादा सुंदर नहीं दिखता। जब मैं इसे वेज बिरयानी और राइस में डालती हूँ ना, तो बनाने के बाद सबसे पहले इसे ही ढूंढती हूँ कहाँ गया Chakra phool, और सबसे ऊपर इसे सजा कर रखती हूँ। सच में मुझे तो ये बहुत ही पसंद आता है। 2 हरी मिर्च को भी काट कर डाल देंगे और फिर यहाँ पर डालेंगे Butter. पानी बहुत ज़्यादा नहीं डालना, जितने में सभी चीज़ें आसानी से पक जाए बस उतना ही डाल लें। अब इसे ढक्कन से कवर कर दे और कुछ टाइम के लिए पका ले। बीच बीच में इसे चेक भी ज़रूर कर लें और जब आपको लगे सभी चीज़ें बढ़िया से सॉफ्ट हो गई हैं तो ढक्कन हटाकर इसे ठंडा कर लेंगे। और उसके बाद जो हमने खड़े मसाले डाले थे ना, उनमें से इन तीनों को बाहर निकाल देंगे और जो बाकी के बचे थे इसमें ही रहने देंगे। वैसे बेचारा Chakra phool भी इसमें ही आता है। अच्छा, हमने कुछ ज़्यादा सैड स्टोरी नहीं बना दी Chakra phool की। अब इसे पीस कर पेस्ट बना लेंगे और अभी के लिए साइड में रख देंगे। इसके बाद एक पैन में Butter डाल लो और जब ये पिघल जाए तब इसमें हरी Methi ऐड कर लेंगे। अब आप बोलोगे बस Methi डालकर टेस्ट खराब कर दिया। अरे नहीं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। Methi को आपको खुला ही पकाना है, लो मीडियम फ्लेम पर पकाना है और बढ़िया से पकाना है, तब ये बिल्कुल भी कड़वी नहीं लगती। जब आपको लगे Methi अच्छे से पक गई है तब आप इसे हल्का सा ठंडा करके ना एक जार में ट्रांसफ़र कर लें और इसे कुछ इतना मोटा पीस लें। ये देखो। इसके बाद एक कढ़ाई में Butter डालकर गर्म कर लेंगे और जब ये गर्म हो जाए तब इसमें डालेंगे Red chilli powder और Haldi powder. इसे मिलाने के तुरंत बाद ही डालेंगे अपने प्याज वाला पेस्ट और बस इसे सब्र के साथ पकाते जाएं तब तक जब तक कि इसके बराबर से ना ऐसे ऑयल निकलने लगे। और बस इसी स्टेज पर हमने जो Methi पकाई थी ना वो वाली डाल देंगे। बढ़िया से मिला लें और पकने दें। जब ये पकने लगे तब यहाँ पर डालेंगे दही। एक तो दही ज़्यादा खट्टा नहीं होनी चाहिए और दूसरा इसे अच्छे से फेंट कर डालें और मिलाकर इसे पका लें। फिर ऐड करेंगे क्रीम। मैंने ना घर के दूध से ही मलाई निकाल कर उसे चम्मच से स्मूथ कर लिया था। नमक डालना मत भूले, जैसे मैं भूल गई थी। बढ़िया से मिक्स करके पका लें। और लास्ट में यहाँ पर पनीर डालेंगे। पनीर के टुकड़ों को ना आप छोटा या बड़ा जिस साइज़ का भी आप चाहते हैं अपने हिसाब से काट लें। और फिर 2 मिनट के लिए आप चाहे तो इसे खुला पका लें या फिर ढक्कन से कवर करके पका लें। वैसे इस पनीर डिश को ना methi chaman paneer बोलते हैं। और बस तैयार है सर्व करने के लिए। वीडियो पसंद आए तो लाइक और चैनल को सब्सक्राइब।